Hello everyone, welcome to the channel. कैसे हैं आप सब लोग? I hope आप सब लोग बहुत अच्छे से होंगे। तो आज की वीडियो में मैं आप लोगों से अपना इवनिंग से नाइट का रूटीन जो है ना वो शेयर कर रही हूँ। तो I hope आपको ये वीडियो पसंद आएगी। तो अभी जो है शाम का वक्त है और मैं यहाँ पे वाटरमेलन जो है ना कट कर रही हूँ जूस बनाने के लिए। तो अभी यहाँ पे बहुत ज़्यादा ही गर्मी यहाँ पे 1-2 हफ्तों से पड़ रही है, कुछ 36-37 डिग्रीज़ जा रहा है टेम्परेचर, जो कि यहाँ के लिए बहुत ज़्यादा ही गर्म है। तो गर्मी में वाटरमेलन जूस जो होता है ना, बहुत ही मतलब कुछ खाने का मन नहीं करता है, ऐसे लगता है कुछ बस ठंडा ठंडा सा कुछ पीने के लिए मिल जाए तो बहुत अच्छा लगता है। तो मैं यहाँ पे हम सबके लिए यहाँ पे मैं बना रही हूँ वाटरमेलन जूस, और स्पेशली मेरे बेटे के लिए मैं बना रही हूँ क्योंकि वो फ्रूट्स खाता नहीं है, तो मुझे उसे जूस बना के ही देना पड़ता है। तो मैं उसके लिए बना रही थी, तो मैंने सोचा मैं अपने और हस्बैंड के लिए भी बना लेती हूँ वाटरमेलन जूस। और अभी यहाँ पे बहुत समर का टाइम है तो बहुत बड़े बड़े वाटरमेलन यहाँ पे आते हैं जो कि ख़त्म नहीं होता। अगर आप खाओगे तो ख़त्म नहीं होता 1-2 दिन में, तो जूस बना लेते हैं तो जल्दी ख़त्म हो जाता है। तो यहाँ पे जूस जो है बन के रेडी हो गया है। तो अब मैं दूँगी अपने हस्बैंड को और बच्चे को, और मैं भी पीऊँगी इसको। तो 1-2 वीडियोस में अगर आपको मेरी आवाज़ थोड़ी सी अलग लग रही होगी तो वो इसलिए क्योंकि मुझे जो है ना कोल्ड हो गया है, तो मेरी आवाज़ जो थोड़ी सी चेंज हो गई है, तो प्लीज़ बेयर विथ it. <laughs> तो कोल्ड जो है ना वो बेटर है, बट मेरी आवाज़ जो है वही बदल चुकी है, पता नहीं वो कब ठीक होगी। तो यहाँ पे मैंने अपने बेटे को दे दिया है जूस, उसने पी लिया है। तो जो बाकी का बचा हुआ जो वाटरमेलन है ना उसको मैं यहाँ पे क्लिंग रैप जो आता है ना उससे अच्छे से रैप कर दूँगी। तो और रैप करके मैं फ्रिज में रखूँगी। तो ऐसे रैप करने से क्या होता है ना कि वाटरमेलन जो है ना ज़्यादा दिन तक अच्छा रहता है, मतलब ख़राब नहीं होता। अगर आप ऐसे खुला रख दोगे तो वो जल्दी ख़राब हो जाता है। और यहाँ पे मैं चल रही हूँ गुलाब जामुन बनाने। तो मेरे पास ये गिट्स का गुलाब जामुन जो है ना ये रखा हुआ था, तो मैंने आधा इसको यूज़ कर लिया था, आधा रखा हुआ था, तो मैंने सोचा इसको बना लेते हैं वरना ये ख़राब हो जाएगा। तो यहाँ पे मैंने जो मिक्स है उसको प्लेट में ले लिया है और अब मैं मिल्क डाल के इसको थोड़ा थोड़ा सा मिल्क डाल के इसको अच्छे से अच्छा सा सॉफ्ट सा डो हम लोग को तैयार कर लेना है। तो आप चाहें तो इसको वाटर से भी डो बना सकते हैं, बट मिल्क से बनाने से ना थोड़ा सा ज़्यादा टेस्ट इन्हेंस हो जाता है गुलाब जामुन का। गुलाब जामुन का जो आटा है वो रेडी है, उसको मैंने रख दिया है 10 मिनट के लिए सेट होने के लिए थोड़ा। फिर तब तक हम लोग यहाँ पे जो है ना चाशनी बना के तैयार कर लेंगे। तो चाशनी के लिए मैंने यहाँ पे लिया है 2 कप शुगर और 2 कप ही मैंने वाटर लिया है। तो गुलाब जामुन की चाशनी जो होती है हम लोग को उसमें कोई 1 तार की 2 तार की चाशनी नहीं बनानी रहती है, बस हम लोग को शुगर को जो है मेल्ट ही करना रहता है, उसको थोड़ा सा हम लोग को बॉईल कर लेना रहता है जब तक कि उसकी कंसिस्टेंसी जो है ना स्टिकी ना हो जाए। तो बस इतना ही करना रहता है, उसमें कोई हम लोग को एक या दो तार की चाशनी नहीं बनानी रहती है। तो यहाँ पे मैंने उसमें इलायची पाउडर भी डाल दिया है चाशनी में, और मेरी चाशनी जो है पूरी तरीके से रेडी है। तो मैं यहाँ पे चेक कर रही हूँ कि वो स्टिकी है कि नहीं।
तो चाशनी बिल्कुल रेडी है एकदम, उसको रख देते हैं साइड में। और यहाँ पे हम लोग जो है ना गुलाब जामुन बना लेते हैं। तो गुलाब जामुन बनाने के लिए मैंने यहाँ पे पहले छोटा छोटा सा बॉल्स जो है ना उनको अलग से काट के रख लिया है। और अब उसके बाद मैं जो है ना इनको गोला बनाऊंगी। तो गुलाब जामुन का जो गोला हम लोग बनाते हैं, बॉल जो बनाते हैं, उसमें बिल्कुल भी क्रैक्स नहीं होने चाहिए, वरना फिर वो तेल में हम लोग जब फ्राई करते हैं ना तो पूरे फट जाते हैं। तो उसका हम लोग को ध्यान रखना है। और फिर हम लोग को इसको अच्छे से मसल मसल के फिर इसका हम लोग को गोला बॉल बना लेना है। तो सारे गुलाब जामुन यहाँ पे मैंने बना के रेडी कर लिया है। अब इसको हम लोग फ्राई करेंगे। तो गुलाब जामुन फ्राई करने के लिए हम लोग को ऑयल जो है ना बिल्कुल भी हॉट नहीं चाहिए, मतलब बहुत ज़्यादा हॉट नहीं होना चाहिए, मीडियम हॉट होना चाहिए ऑयल। अगर आप एक ही साथ पूरे हॉट ऑयल में डाल देंगे ना तो सारे गुलाब जामुन के बॉल्स जो है ना फट जाएंगे। तो मीडियम हॉट ऑयल में हम लोग को सारे गुलाब जामुन को घुमा घुमा के पलट पलट के तल लेना है गोल्डन ब्राउन होने तक। तो यहाँ पे मेरे गुलाब जामुन देखिए पूरी तरीके से फ्राई हो चुके हैं और मुझे थोड़े से डार्क कलर के ही पसंद है गुलाब जामुन, तो मैंने उनको डार्क ही फ्राई किया है। तो फ्राई करके हम लोग को गुलाब जामुन को जो चाशनी हमने बनाई है उसमें हम लोग डाल देंगे और इसको 1 घंटे तक इसमें ही रहने देंगे ताकि सारे गुलाब जामुन जो है चाशनी को पी के एकदम से सॉफ्ट सॉफ्ट से बन जाए। तो अभी मैं आ गई हूँ अपने गार्डन में। थोड़ा सा गार्डन गंदा हो गया था तो उसको मैं थोड़ा सा झाड़ू लगा ले रही हूँ, थोड़ा सा क्लीन कर लूँगी। और अपने प्लांट्स को जो है ना मुझे पानी भी देना है। तो अभी यहाँ पे बहुत ज़्यादा गर्मी पड़ रही है ना, तो दिन में मुझे 2 बार तो पानी देना पड़ रहा है अपने प्लांट्स को, एक बार सुबह और एक बार शाम को। अदरवाइज़ वो प्लांट्स जो है ना सारे एकदम मुरझा जाते हैं। तो मैं वही अभी यहाँ पर थोड़ा सा क्लीनिंग कर रही हूँ, उसके बाद मैं अपने प्लांट्स को पानी दे दूँगी। तो वैसे तो शाम को प्लांट्स को वाटरिंग मेरे हस्बैंड ही करते हैं, बट आज वो थोड़े से बिज़ी हैं तो मैं ही प्लांट्स को पानी दे दूंगी, क्योंकि हम दोनों को ही गार्डनिंग करना बहुत पसंद है। तो जब भी उनको भी मौका मिलता है तो वो भी आ जाते हैं गार्डन में, जो भी करना होता है वो कर देते हैं। बट आज उनके पास टाइम नहीं था तो फिर मैंने सोचा मैं ही कर देती हूँ। और एक दो चीज़ें जो है ना गार्डन में रेडी है हार्वेस्ट करने के लिए, तो हम लोग उससे भी हार्वेस्ट करेंगे। तो आजकल जो है ना मुझे डेली अपने गार्डन से कुछ ना कुछ तो कोई ना कोई चीज़ तो हार्वेस्ट करने के लिए मिल रही है, जो कि बहुत ही अच्छा लग रहा है मुझे, क्योंकि हार्वेस्टिंग जो है ना गार्डनिंग का सबसे ज़्यादा फ़न पार्ट है। जब आपको हार्वेस्ट करने मिलता है अपने गार्डन से तो वो बहुत ही अच्छा लगता है।
तो ये हम लोग का बैगन का प्लांट है, कितना बड़ा हो गया आप देख सकते हैं। तो दो बैगन जो है ना वो रेडी हो गया है, तो इसको हम लोग अभी हार्वेस्ट करेंगे और इसका बनाएंगे हम लोग चोखा। तो अभी मैं इसको हार्वेस्ट करूंगी क्योंकि ये पूरा बहुत बड़ा हो गया है। तो दो रेडी है और इसमें बहुत सारे बैगन लगे हुए हैं। देखिए यहाँ पे लगे हैं, यहाँ पे लगा हुआ है, बहुत सारे बैगन अभी यहाँ पे लग रहे हैं। तो यहाँ पे भी लगे हुए हैं बैगन, मैं दिखाती हूँ। यहाँ पे बहुत सारे यहाँ पे अंदर लगे हुए हैं बैगन। तो यहाँ पे है, यहाँ पे लगे हुए हैं बैगन। तो बहुत सारे बैगन इसमें लग गए हैं। तो आज अभी हम लोग दो बैगन जो है ना इनको हार्वेस्ट करेंगे। तो ये आज हम लोग का बैगन का जो है ना ये फर्स्ट हार्वेस्ट होगा। तो ये इस प्लांट से हम लोग को फर्स्ट टाइम बैगन मिलेगा। तो ये दो बैगन यहाँ पे रेडी है और हार्वेस्ट करेंगे कि यहाँ पे क्यूकम्बर है, ये रेडी है, यहाँ पे भी एक है, तो इसको भी हार्वेस्ट कर लेंगे। यहाँ पे एक है, ये रेडी है। यहाँ पे भी एक, यहाँ पे ये भी रेडी हो गई है। तो ये कुकुम्बर्स को भी हार्वेस्ट करेंगे और थोड़ी सी चिली हार्वेस्ट करूँगी मैं। तो चलिए इसको हार्वेस्ट कर लेते हैं। ये इतनी सारी हार्वेस्ट हम लोग को मिल गई है आज। तो 4 क्यूकम्बर है, 2 बैगन है और कुछ चिलीज़ हैं। तो बैगन का तो मैं बनाऊंगी चोखा। तो चलिए, और मिर्ची भी डालेंगे उसके अंदर। तो डिनर बनाने से पहले मैं यहाँ पे जो बर्तन थे थोड़े बहुत उनको मैं क्लीन कर ले रही हूँ। तो यहाँ पे मैं जूसर जो है ना उसको भी क्लीन करके रख दे रही हूँ साथ के साथ ही। तो उसके बाद जो है मैं डिनर बनाना स्टार्ट करूँगी।
तो जैसा कि मैंने बताया कि अभी आज मैं डिनर में जो है ना चोखा बनाने वाली हूँ। तो चोखा अगर आप लोग यूपी या बिहार से हो तो आप लोगों को पता होगा, अगर आप लोग नहीं हो वहाँ से तो ये चोखा जो है ना यूपी और बिहार की बहुत ही फेमस एक डिश है। तो मैं वही बना रही हूँ। तो चोखा बनाने के लिए ज़्यादा कुछ करना नहीं होता है, बहुत ही इजी है। तो उसके लिए मैंने यहाँ पे बैगन को है ना उसको काट लिया है और आलू भी है उसको मैं पील करके उसको भी काट के दोनों को रख दूँगी बॉईल होने के लिए। जब तक मेरे बैगन और आलू बॉईल हो रहे हैं तब तक मैं यहाँ पे आटे का डो भी लगा के तैयार कर लूँगी, क्योंकि चोखे के साथ हम लोग यहाँ पे रोटी मैं बना रही हूँ उसके साथ खाने के लिए। तो मैं यहाँ पे फटाफट से अपना जो आटे का डो है ना उसको रेडी कर लेती हूँ। तो मेरे गुलाब जामुन भी एकदम से फूल के एकदम से रेडी हो गए हैं। तो मैं आप लोगों को दिखाती हूँ कि कितना सॉफ्ट ये गुलाब जामुन बना है। तो मैं यहाँ पे आपको कट करके दिखा रही हूँ कि कितना, ये देखिए आप कितना सॉफ्ट सा बना हुआ है, एकदम जूसी सा गुलाब जामुन बना है ये। तो बैगन और आलू भी बॉईल होके रेडी है। तो अब हम लोग अपना चोखा बना लेंगे। तो उसके लिए मैंने यहाँ पे बैगन और आलू को है ना मैश कर लिया है। तो बैगन को हम लोग स्किन के साथ ही मैश करेंगे। तो हम लोग जो है बैगन का चोखा या भरता बनाते हैं तो उसका स्किन नहीं निकालते हैं, स्किन के साथ ही बनाते हैं। तो यहाँ पे मैंने उसको मैश कर लिया है और यहाँ पे मैंने कुछ वेजिटेबल्स जो है ना कट कर लिए हैं। तो यहाँ पे मैं इसमें डाल दे रही हूँ ग्रीन चिली और लहसुन डाल दिया है मैंने, और हरा प्याज डाल दिया है और टमाटर डाल दिया है। इसको अच्छे से मिक्स कर देंगे। तो अब सब चीज़ हम लोग को इसमें कच्चा ही डालना है। और उसमें मैंने थोड़ा सा स्वाद के अनुसार नमक डाल दिया है और उसको भी अच्छे से मिक्स कर देंगे। और फिर उसके ऊपर से हम लोग इसमें डालेंगे मस्टर्ड ऑयल, राई का तेल। तो ये सबसे इम्पॉर्टेंट है इसमें चोखा में। मस्टर्ड ऑयल डाल के उसको अच्छे से मिक्स कर देंगे हम लोग और ऊपर से हम लोग इसको गार्निश कर देंगे हरा धनिया से और उसको भी अच्छे से मिक्स कर देंगे। तो हमारा चोखा जो है ना बिल्कुल रेडी है बनके। तो अगर आपने कभी चोखा बनाया नहीं है ना तो एक बार बना के देखिएगा, आप लोगों को बहुत पसंद आएगा। तो चोखा बन गया है। अब मैं उसके साथ खाने के लिए फटाफट से रोटियां जो है ना वो सेक लूँगी। तो हमारा सिंपल सा लेकिन बहुत ही लाजवाब सा डिनर जो है रेडी हो जाएगा। तो आज की वीडियो को बस मैं यहीं पे ख़त्म करती हूँ। अगर ये वीडियो अच्छी लगी है आप लोगों को तो इसको एक लाइक ज़रूर करना और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना। मैं मिलूँगी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय एंड टेक केयर।